जी क्या मईयर हो रहा है घड़ी क्या मईयर कर रही है ये कौन सा स्ट्रेस है और ये क्या है ये रनिंग क्या है और ये क्या है अस्लाम अलेकुम ये मैंने अपनी वॉक पे जा रही हूं और मैंने अपनी घड़ी को स्टार्ट किया है ये 140 गर से बाहर निकली तो फजर का टाइम है अंधेरा है और मेरा रह नहीं सकी कि मैं आपको कैप्चर करके दिखाऊं कि ये मेरी गोड जो आटम का फूल है ये रात के वक्त अंधेरे में भी अपनी पूरी आबो दाब से देखें अपनी शो दिखा रहा है और अब मैं चल परी हूँ अंधेरा ही अंधेरा है घुप अंधेरा है और मैं जा रही हूँ कहां जा रही हूँ मैं बताती हूँ ना बंदा ना बंदेदी दाद दूर ये चेक पोस्ट नजर आ रही है अल्ला हूँ अल्ला हूँ चेक पोस्ट नजर आ रही है चले मैं इसके पास चलती हूं ये चोकिदार की पॉस्ट है और ये खाली है ये कहां गया है अपनी पॉस्ट छोड़के मैं बताती हूं आपको वो कोई कहीं अपनी ड्यूटि अब वो सौने नहीं गया ड्यूटि छोड़के ये देखें ये बाइक वाला भी जा रहा है, ये अल्ला हू अल्ला, ये बाइक वाला कहा जा रहा है, ये मस्जित आ गई, बहुत सारे बाइक वाले यहां आते हैं, मैं अपने हस्पन को भेज चुकी हूँ, वो मस्जित में जा चुके हैं, और मैं आप नमाज पढ़के, तस्वीर लेके, मैं उन्हें मुझे उन्हें जॉइन करना है और फिर हमने आगे morning walk पुजाना है मैं अपने husband को साथ देती हूँ कि आप नमाज पड़ें निकलें तो मैं सामने खड़ी होगी और फिर हम दोनों मिलकर आगे morning walk को जाएंगे और ये मैं active होके अपने husband का साथ देती हूँ मियां बीवी को एक दूसरे का साथ देना चाहिए कहां जहां तक हो सके ये मस्चित है हमारी और यहां ये गाड़ी वाले डेली मैं देखती हूँ मैं यही दुआ करती हूँ अला मियां जितने कदम और जितना फासला ये तै करके आए है इनकी ने कियों में लिखते ना बच्चे भी होते हैं साथ और मुझे बड़े अच्छे लगते हैं कि ये सुबह सवेरे अंधिरे उठके जाहरे बच्वन से ही आदत पड़ती है लेकिन इसके लिए थोड़ा सा अपने एशो अराम को माओं को अपनी नींदों को अपनी एशो अराम को इवन हस्बन के लिए भी अपने अराम को अपनी नींद को कुर्बान करना ये मैं मस्जद के सामने खड़ी हूँ और इंतजार कर रही हूँ अबी दौा हो रही है और उसके बाद लोग मस्जिद से निकलना शुरू हो जाएंगे मैं भी तस्वी पड़े जा रही हूँ और अपने हस्बन का इंतजार कर रही हूँ थोड़ी देर बाद मस्जिद से यहां से नमाजी निकलना शुरू हो जाएंगे और मैंने अपनी खड़ी को सेट किया 5.39 है घर से फिकर और था और मॉर्निंग बॉक शुरू हो गई मैं पीछे पीछे हूँ क्योंकि मैं विडियो बना रही हूँ और अंधेरा है आप देख रहे हैं हर तरफ हूँ का आलम है लेकिन हम दोनों मॉर्निंग बॉक कर रहे हैं यह मॉर्निंग बॉक शुरू हो गई है आइस्ता आइस्ता अंधेरा भी गाइब हो रहा है और यह देखें मैं भी चले जा रही हूँ नहीं थोड़ा सा आके जाके आएगा हाँ जी अंधेरा छटरा है और रोशनी आ रही है यह सूरज की रोशनी नहीं है यह उल्ला का कानून है हर रात के बाद दिन और दिन के बाद रात अगती है और सूरज बाद में निकलता है यह रोशनी पहले हो जाती है ये अल्ला का दस्तूर है जैसे उसने का हर तकलीफ के बाद राहत है हर गम के बाद खुशी है और हर दिन के बाद रात के अंधेरे के बाद सुबह सवेरे रोशनी है और कभी मायूस ना हो गमों से दुखों से के सवेरा जरूर आएगा सुबह जरूर होगी सुबह जरूर होगी हमेशा इसी उमीद पे रहें और कभी मायूस ना होएं कि अल्ला मिया ने बड़े अच्छा इंतिजाम किया हो ये हमारे morning walk की जगह है और साथ साथ दरिया चलता है कोरंग दरियाए कोरंग और बड़ा अच्छा लगता है इसका व्यूप इसलिए मैंने कैप्चर कर लिया है देखे रोशनी शुरू होगी पहले इन घरों से लाइटों के चलने की नदर आ रही थी अब एक दम से रोशनी हुई लाइटें बुझ नहीं अबादी नदर आ रही दरियाए कोरंग का व्यूप है और इसके बाद हम morning walk मैं आपको दिखाऊंगी मैंने कितने step लिये हैं और यह step इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि आज कल हज की दरखास्ते दी जा रही हैं जो दे चुके हैं वो यकीन कर लें कि अल्ला उन्हें जरूर बुलाएगा और वो आज से walk शुरू कर दें क्योंकि हज पे पैदल चलना होता है आप walk करें और हर हाजी को यह smart phone और smart watch अभी से ले ले और इसको operate करना यह आपके phone के साथ भी connected है अभी से यह खरीद लें और अभी से इसके साथ used to हो जाएं और यह आपको हाज पे बड़ी help देगी हाँ जी अधेरा गाइब हो गया रोशनी शुरू हो गई घरों में लोग जाग गए होंगे लेकिन घर के अंदर है बड़ा मज़ा आता है मुझे कि यह इस तनी इस महोल में शेयर करने का खामोशी प्योर एंड क्लीन फिजा और साफ हवा और पोदे ग्री लेजी मैंने बाई सो नतर स्टेप लिये हैं और मेरी पल्स गर पहुंच गई हूं मैं सारे हाजियों को रिक्वेस्ट करती हूं यह देखे मैंने क्लिक किया और मैं 24 58 स्टेप्स लिये और उसके बाद 69 मेरी पल्स है और उसको मैंने मयर करने के लिए क्लिक किया कि मैं अपनी हाटबीट देखूं कितनी है वो 69 है लेकिन मैं उसे घर ब मैंसे मयर कर रही हूं लेकिन ये मुझे रिजर्ट नहीं देगी क्यूं इसकी वज़ा मैं भी बताती हूं आपको यह यहां रुक जाएगी और फिर घड़ी मुझे क्या कहेगी आप जरह गोर से देखें ये रिजर्ट मुझे नहीं देगी मयर करने के बाद भी क्योंकि मैंने इसे गोद में रखा, वो कहता है कि बेग शोर कि आपने रिस्ट पे पहनी होई और हाट के पेरलल रखें फिर मैंने बाजू पे बांदी और हाट के पेरलल रखें फिर इसे बईयर करना शुरू किया तो वो अब मुझे सही result देगी, अभी देती है, जी 55 BP per minute, और ये stress है, मुझे वो show कर रहा है कि normal है, average है, लेकिन मैंने फिर भी click दबा दिया, कि मुझे अपना stress मालूम करना है, तो मेरे दोस्तों, मेरे भाईयों, मेरे हाजियों, 2025 के हाजियों, हर जगा आपको चलना पड़ेगा, और आप अपने घड़ी से अपने आपको examine कर सकते हैं, कि आपका stress कितना है, आपकी heart beat कितनी है, heart beat per minute कितनी है, और आप अपने examine कर सकते हैं, और आपने आपको control कर सकते हैं, उसने कहा है, now stress average, green, तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है,